चीनी की खपद को कम करने की कुशुच कर रहे हैं, ये सवाल क्यूंता है। चीनी स्वास के लिए हानिकारख्यों है जानवरों के हट्टियों से बने आपके अजे अजए attract और इस प्रक्रिया के दवारा गन्नी के रस्मैं स्ध्ञित सारे vitamins, minerals सब को निकाल दिया जाता है आप चीनी खा रहे हैं तो वो जहर धीरे-धीरे आपके अंदर जा रहा है और पूरी तरीके से जो आप चीनी खा रहे हैं वो वेज़ है इसका कोई प्रमाण नहीं है भारत एट नाइन देख रहे हैं आप आपके साथ मेहू का जोल नरायन आज हम बात करने वाले हैं इस हफते के खास एपिसोड में जिसमें हम लगातार पर बात की दाल चावल पर भी हमने बात कर ली और आज हम बात करने वाले हैं चीनी पर चीनी को लेकर बहुत सारे मित हैं बहुत सारी बाते बताई जाते हैं जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर भी चीनी आप कम से कम खाये तो आज चीनी पर बात होगी क्य कि बहुत सारे लोगों में कहीं न कहीं सवाल है कि क्या आप वेजिटेरियन है अगर आप चीनी खा रहे हैं तो तो इसका भी जवाब में दूंगी कि अगर आप चीनी खा रहे हैं तो क्या आप वेज हैं या नॉन वेज हैं और अगर आप चीनी उपवासों में यानि कि सबसे बड़ा उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है देश में 2021 से 2022 में चीनी के मौसम के दौरान पांच लाख मिट्रिक टन से जादा गरने का उत्पादन हुआ है तो ये उत्पादन जो कि 2021 से 22 का मैं आपको बता रही हूँ इसके बाद खपत भी जान 2019 में जहां 275 लाख टन चीनी की खपत थी तो वहीं 2021 से 2022 में ये 290 लाख टन पहुँच गई है इस जाफा हुआ है इसकी खपत में भी जहां एक तरफ चीनी को अवाइड करने की बात होती है तो वहीं साल दर साल इसकी डिमांड भी बढ़ती जा रही है साल 2021 से 2022 में चीनी की खपत में थोड़ी से वृद्धी हुई वहीं चीनी उतपादन लगभग 320 से 350 टन प्रतीवर्श रहा है तो सबसे पहले आईए जान लेते हैं कि चीनी बनती कैसे है चीनी बनाने की प्रक्रिया बहुत ही मुश्किल है जो कई चर्णों से होकर अंतिमुतपाद तक पहुँशती है जो स्वादिस्ट और करी लोगों द्वारा पसंद भी किया जाता है तो चलिए आपको फटाफट से बता देते हैं कि आखे चीनी बनाने के क्या प्रोसेस है गन्य के खेती चीनी के निर्मान के लिए हर साल फरवरी में गन्य की बॉआई के साथ शुरवात होती है गन्य की खेती के लिए उप्यूक्त बातवरण और पौधों की निरंतर देखभाल की अवश्रकता होती है जब गन्य बढ़ता है और इसकी कटाई सतीकता और साबधानी से की जाती है गन्य को तयार करना और काटना कटाई के बाद चीनी का रस निकालने के बाद गन्य को भारी धातू के रूलर से कुछला दिया जाता है चुकंदर को छोटे-छोटे टुकडों में काट कर शुद किया जाता है और पिसे हुए गन्य पर गर्म पानी छिड़का जाता है चुकंदर के टुकडों को गर्म पानी की तंक्यों में रखा जाता है और पिर चीनी का रस निकालने के लिए इसे दबाय जाता है इस जो उसमें अन्य पदार्टों के अलावा चीनी भी होती है निकाले गए रस को किसी भी ठोस या आवालचित पदार्ट को हटाने के लिए शुद किया जाता है रस को इसकी जो अशुद्धिया होती है, उसे दूर करने के लिए इसमें रसाइन मिला आए जाते है जी हाँ एक बार जब रस निकल जाता है तो अगले चिनल पर जाने के लिए से तैयार किया जाता है फिर इससे पकाय जाता है भाप निकाली जाती है तरह तरह की चीजे होती है ताकि इसकी अशुदिया जो है वो हट जाए तो प्रोसेस तो बहुत बड़ा है आपने सुना बड़ी बड़ी चीनी मिल्स जहां पर किसान जो है अपना गन्ना देते हैं और फिर चीनी वहाँ बनती है और वो चीनी फिर आप लोगों के घरों तक पहुशती है देखे वैसे तो बाजार में चीनी के कई विकल्प उपलब्द है और चीनी के विकल्प कई लोगों के लि इसके बाद ये भी कहा जाता है कि कई बार इसमें जानवरों की हड़ी भी मिलाई जाती है जिससे इसका रंग सफेध होता है और वो पॉलिश्ड क्रिस्टल की तरह नजर आती है तो आएए चीनी के विकल्पों की समिख्षा करते हैं कि आफिर आप चीनी को हटा कर कैसे दूसरी प्रकृतिक तौर पर चीनी का अस्तमाल कर सकते हैं स्वीटिवा पत्तों पौधों की पत्तों से प्राप्त होता है चीनी का एक विकल्प है क्योंकि इसमें क्यालोरी कम होती है और इसमें रक्त श्रक्रा के स्थर पर कोई प्रखाव नहीं पड़ता है यानि कि डाविटीज होने का डर नहीं रहता है अक्सर इसे मिठाईया और इन खादे पतारतों को मीठा करने के लिए इस्तमाल किया जाता है खजूर भी इसका एक विकल्प हो सकता है नारियल चीनी भी इसका विकल्प हो सकता है नारियल चीनी सपेच चीनी का एक और स्वास्थ विकल्प है इस अनारिल के गूदे से निकाला जाता है उसका स्वाद मीठा होता है तो उसी की तरह ये बिलकुल ऐसा लगता है और सिरफ चिनी भी एक प्राकृतिक कहिना का ये फलो से बनता है और शहद भी चिनी का विकल्प है आजकल तो बहुत लोग चिनी का विकल्प करके शहद की तरफ बढ़ रहे हैं साथी साथ और भी तरीके के जैसे की कोकोनट चिनी की मैंने जिकर किया इसकी तरफ बढ़ते वे नजर आ रहे हैं अब तो बहुत लोग शुगर फ्रे की तरफ बढ़ रहे हैं और मीठा चिनी कम करने वाली और बिना चिनी वाली कही ना कही चाय पी रहे है लेकिन अगर आप अभी भी गाउद हातों में जाएंगे ये कस्कों में जाएंगे तो वहाँ पर चीनी का अस्तमाद धरलने से किया जाता है एक जमारा था जब चीनी जो है वो बहुत कम लोगों को उपलब हो पाती थी और कही न कहीं कहा जा सकते कि जो रईस लोग होते थे वो चीनी का अस्तमाद करते थे लेकिन इसका उतपादन इतना जादा और इसके डिमान इतनी जादा बढ़ गए कि आज चीनी के बिना शायद ही किसी कीचन है वो कही न कही हो दूरी होती है लेकिन चीनी स्वास के लिए हानिकारा क्यों है ये जानना बहुत जादा जरूरी है सबसे पहली बात वजन बढ़ता है चीनी वजन बढ़ाने का कारण बनती है क्योंकि इसमें शरी को कई पोर्षन मूले प्रदान किये बिना उच्छ कैलरी होती है इस प्रकार शरी में वसा जमा हो जाती है और मटापे की संभावना बढ़ जाती है स्वास्त समस्याएं चीनी के सेवन से कई बिमारियों का खत्रा भी बढ़ जाता है जैसे उच्छ रख्टचाप, हालिकारक, कॉलेस्ट्रॉल का बढ़ावा अस्तार और टाइप टू मधु में मैं सहिधरोग के खत्रे को बढ़ाने में disease कारक माना जाता है साती-जादा मात्रा में चीनी खाने से चया पाच्छ प्रक्रिदावें में गार्बड़ी हो सकती है मधु में हो सकता है और गंभीर बिमारियां भी भी हो सकती है भूक में बहुत जादा वर्धी हो जाती है अगर चीनी शरीर के हार्मोन को प्रभावित करती है तो कहीं न कहीं इससे भूक कम हो जाती है इस प्रकार ये वर्धी को पेट भरावा महसूस के विना बड़ी मात्रा में भोजन खाने पर मजबूर कर देती है जिससे कैलरूर की खपत में बर्धी हो जाती है दातों पर भी इसका असर पड़ता है बहुत लोग ऐसे होंगे जो ये तो जानते होंगे कि हाँ चीनी खाने की बजल से मधू में डावची शुगर का लेवल बहुत जादा बढ़ जाता है लेकिन बहुत कम लोग ऐसे हैं ये जो जानते हैं कि दातों पर ही इसका असर पड़ता है चीनी खाने से दातों पर बहुत असर पड़ता है और दातों के सडने का खतरा बहुत जादा बढ़ जाता है इसलिए जब बच्चे छोटे होते हैं और चॉक्लेट स्टॉफियां कम दी जाती है ताकि उनके दातों में कावटी ना हो मुँ में बाक्टीरिया ऐसे रुथपन करने के लिए इंधन के रूप में चेनी का उपयोग होता है जो दातों को ढपने वाले इनेमल को नश्ट कर देता है मुट पर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है जी हा चीनी एक ऐसी चीज़ है ऐसा पदार्थ है जिससे आपके मुट पर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है लंबे समय तक बड़ी मात्रा में चीनी खाने से मूड और समानने स्थिती पर असर पर सकता है और साथी साथ जो शुगर लेवन है उसमें कहीं न कहीं बढ़ोत्री और अचारा कमी भी हो जाती है कई मार ऐसा होता है कि इसमें जादा अगर हो जाता है तो ठकान होती है तनाव होता है और अवसाद की स्थिती भी हो जाती है लत कहते हैं कि लत सिर्फ ऐसी शराब की या सिगरिट की नहीं होती है लत चीनी की भी होती है मनोव वग्यानिक लट का कारण चीनी बन सकती है क्योंकि ये सीधे दिमाग पर एक रसायन छोड़ती है जो खुशे और आराम की भामरा पैदा करती है इस प्रकार व्यक्ति लगातार चीनी के सेवन पर नेल भर हो जाता है प्रकार चीनी का इस्तमाल खान पान के चीजों को मीठा करने के लिए तो किया जाता है या फिर कहें कि इसमें मीठात देने के लिए किया जाता है बहुत सारी चीजों में चीनी का अस्तवाल किया जाते है जैसे बिठाई बनाने में खीर में चीनी का पराठा भी बनाया जाता है दूद में भी चीनी डालकर पी जाती है चीनी एक crystal खाड़े-पदार्थ है इस मुखे तौरपर सुक्रोज, लेक्तोज और फ्रैक्टोज होता है चीनी मुखे तोरपर गन्ये और चिकुंदर से तयार की जाती है ज़्यादा चीनी की सेवन से मोटापा बढ़ता है गन्य के चीनी बनाने के लिए गन्य का रस निकाला जाता है जैसे कि आपने पहले भी सुना और गन्य के रस में Sulfur Dioxide Phosphorus Acid मिलाकर रुफाइन किया जाता है तो ये एक सही सही प्रोसेस है और कहीं ना कहीं जिसका जिक्र मैं कर रही थी कि अगर आप चीनी खाते हैं तो क्या आप वेजिटेरियन हैं तो अब जवाब सुनेजे जब चीनी बनती के गन्य का रस जब निकलता है तो फिर उसका रंग जो होता है वो भूरे रंग का होता है अब इसको साफ करने के लिए कई बार कई चीनी मिल्स में थो रिफाइन किया जाता है यसे जैसा कि बताया है मैंने कि सलफर डाइयोगसाईड फसफॉरिस एसे यह मिलाय जाने जी जिससे वो रिफाइन हो सके लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जानवरों की हट्डियों से बने कोईले द्वारा भी से साफ किया जाता है और इस प्रक्रिया के द्वारा गरने के रस में स्थित सारे विटिमेंस मिल्वर सब को निकाल दिया जाता है वह यब इस चीनी में केबल ग्लुकोज ही बचता है चीनी के केमिकल नाम को अगर हम देखे तो C12H2OH है और हमारी शरी के लिए चीनी जरूरी भी है जी हाँ World Health Organization के मताबिक एक शक्स को एक दिन में 6-7 चमर चीनी का अस्तमाल करना चाहिए इसका मतलब एक दिन में 25-30 ग्राम ही चीनी खानी चाहिए शरीर को चलाने के लिए ताकत की जरूरत होती है जो कोश्रकाएं रच से ग्लुकोज यानी की शक्कर लेकर उड़रा प्राप्त करती है इस प्रकार से शक्कर सरीर के लिए जरूरी होती है बता दे कि खून में मौजुदा शुगर काम आती रहती है और खून में शक्कर के मात्रा नियंतर्त बन गयती है इस तरह से ग्लुकोज की तरह ली जाने वाले शक्कर की कम मात्रा नुकसानते नहीं होती है चीनी खाना कितना नुकसानते हो सकता है आसान भाश्रा में समझे तो चीनी खाना हमारे खून को काफी गाढ़ा बना देता है और खून गाड़ा होनी की वज़र से हमारे शीर के कई भागों में पहुँश नहीं पाता है जिसके वज़र से दातों और हजियों में कहीं तरह के रोग पैदा होते हैं पूर्मेचीनी की मात्रा समाने से ज़्यादा होने पर जब कोश्यकाएं मरती हैं तो कोश्यकाओं के DNA और RNA का रुपांतरन यूरिनस में हो जाता है यूरिन से यूरिक एसेड उत्पन होता है ताप सोचे कितरा खतरनाप हो सकता है अगर ये हाई लेवल पर जाता है ये यूरिक एसेड निट्रिक ऑफसाइट को घटा कर बढ़ा देता है इस वजह से रक्त नालिकाओं के स्मूद मसल सेंस से कुर जाते हैं और अप्तचाप बढ़ जाता है बताने के प्रक्रिया गुर्दे खराब होने का कारण बनती है इस प्रकार यूरिक एसिड के हिदे रोग उच्छरक तचाप मुटापा स्टोक का कारण भी बन जाता है चीनी के पाचन के समय उत्पन होने वाले विशयले तत्व हमारे मश्टिद और नाड़ी दस्थान में खटा हो जाते हैं जिसके वज़े से भागू की कुर्शनाय मर जाती हैं जिससे मश्टिद और तंत्र के रोग हो सकते हैं तो अक्सर ये कहा जाता है कि चीनी सिहत के रहे फायदे मन भी होती है इसको खाने के शरीकों कहीं तरह के नुकसान चेलने पड़ते हैं तो बहुत सारे options है कि आप चीनी को आववाइड कर सकते हैं और कहीं न कहीं कई जो बड़ी जो मिल होती है श्वगर मिल वहां पर तो श्वगर को सही तरीके से रफायन किया जाता है लेकिन जो छोटी-छोटी मिल्स होती है वहाँ पर जो सबसे घटिया जो चीनी होती है वो बाजारों में आ जाती है वो सस्ती आपको मिल सकती है लेकिन जितना हो सके तो अगर आप चीनी का इस्तमाल भी कर रहे हैं तो कम से कम करें और अच्छी quality की चीनी का इस्तमाल करें और option में कहीं ना कहीं लोग बढ़ रहे हैं या तो आप skip कर दे लेकिन और दूसरे जैसे फलो से आप मिठा जो आपके शरी को जरुत है वो ले सकते हैं लेकिन जो दूसरा विकल्प है वो ये कि गुड़ काई लोग चीनी चोड़ने के लिए गुड़ का सेवन करना शुरू क करन देते हैं यहां तक की चाय में भी चीनी की जगा गुड़ का अस्तमाल करते हैं लेकिन क्या सच में गुड़ चीनी को टकर दे सकता है ये बड़ा सवाल है दरशल चीनी ओर गुड़ दोनों में ही कुछ कम अऔर फूबिया है कुछ निट्रिट्रिस्ट बताते हैं कि गुड़ और चीनी की दुलना करते हुए कुछ facts है गुड़ चीनी का replacement नहीं है यह सबसे बड़ा fact गुड़ और चीनी का इस्तमाल मौसम और food के combination पर निरभर करता है गर्यों में चीनी और सर्दियों में गुड़ का सेवन करने की सलहा दी जाती है तेल चक्की, गोंद के लड़ू, पॉली और बाजरे के रोटी जैसे फूर आइटम्स के लिए गुड़ का अस्तमाल करना बहतर होता है चाई और कॉफी, शर्बद, श्रीखन और करनजी आधी के लिए चीनी का इस्तमाल बहतर है गरपर सबय के मताबिच चीनी और गुड़ दोनों का अस्तमाल करें गुड़ के फायदे चीनी से ज्यादा है गुड़ और चीनी दोनों का सोर्सी गरने का रस है बस फर्क सिर्फ कितना है कि इन दोनों की प्रोसेसिंग अलग है हाला कि इसमें कोई शक नहीं है कि गुड के फायदे चीनी से ज्यादा है गुड पूरी तरह से एक नेश्रल फूर आइटम है जबकि चीनी में ब्रीचिंग प्रोसेस की बज़र से कैमिकल आ जाते है रिफाइंट चीनी को बनाने के लिए कामिकल्स का स्थमाल होता है लेकिन गुड को चीनी की तरह नहीं बनाया जाता फून की कमी की समस्या से जूज़रे लोगों के लिए गुड बहुत फायदे बंद होता है क्योंकि इसमें iron, potassium, magnesium, calcium, zinc और selenium की मातरा बहुत ज्यादा होती है गुड का slow absorption blood sugar के level को balance कर देता है जबकि चीनी तेरी से observe हो जाती है और blood sugar के level को बढ़ा देती है चीनी सिर्क होकला एक calorie है जबकि गुड में vitamin, minerals और antioxidants जैसे तत्व हैं जो health और immunity के लिए बहतर माने जाते हैं आयरवेद में भी गुड में anti allergic गुड बताए है ये अस्तुमा के सासाथ सर्दी, खासी और शाती में जमाब जैसे सासम्मदी समस्य के लाज में मदद करते है तो आप सोचे के अगर आप चीनी खा रहे हैं तो वो जहर धीरे धीरे आपके अंदर जा रहा है और पूरी तरीके से जो आप चीनी खा रहे हैं वो वेज है इसका कोई प्रमान नहीं है तो जब भी आप ये कह रहे हों कि आप vegetarian है तो हो सकता है कि जो आप चीनी का अस्तमाल कर रहे हो वो बोल पाउडर से बन रही हो उसका अस्तमाल इसमें हो रहा हो यह जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ chemical process से ही गुजरी हो यह process भी काफी ज्यादा चलन में है तो किसे चुनना ज्या बढ़ा सकते हैं लेकिन अगर आपको दोनों में से किसे एक का train करना है तो गुड का train करें क्योंकि इसके फाइदे ज्यादा है जब कि रफैंड चीनी के लाब बहुत कम मानी जाते हैं चलिए अब चीनी के प्रकार भी जान लेते हैं white sugar white sugar खानी में ज्यादा मात्रा में इस हो सकता है इसका सेवन मूत को बहतर बनाने और एनरजी प्रतान करने में मदद करता है ब्राउन फुगर ब्राउन फुगर किसे लिए सुख्रोज और गूर्से बनती है जो इसे रंग और कैरमल या टॉफी जैसा स्वा देते हैं इसमें कैल्शम और इन जैसे कुछ जरूरी खनीच भी शामिल है इसे कैबरेडियन, यूरोप, ब्राजिल, आस्ट्रीलिया, दक्षिन अफ्रीका और सिक्तिराज अमेर्का के कुछ हिस्सों में व्याफ़क रूप से उत्पादित किया जाता है गंडे की चीनी जो आप लोगों के हमारे घरों में इस्तमान होती है दिय मासको वादो शुगर, मासको वादो शुगर नियमीच चीनी की तुनला में कम रिफैन होती है इसमें प्राकरतिक गुड होता है, डाक और लाइट वराइटी में प्लब्द मासको वादो शुगर में का कॉफी जैसा स्वाद आता है कोकुलेट शुगर कोकुलेट शुगर पौदे पर आधारित प्राकरतिक स्वीटनर है जो नारियल के फूलों के रस से बनाई जाती है इसमें बारीक दानी और अच्छा कैरमल स्वाग होता है तो यह है चीनी के प्रकार अब जैसर कि सबजियां भी आजकल नकली आ रही है दूद में भी मिलावट हो रही है दाल चावल का भी मैंने जिकर किया था किस तरीके से नकली चावल प्लास्टिक के चावल पॉलिश दाल आपको मिल रही है तो चीनी भी नकली आपको मिल रही है यो असले चीनी होती है वो गरने के रस से भनाये जाती है लेकिन कई बार यह इसमें जो बोन्स का पाउडर होता है वो इसको क्रिस्टल करने के लिए स्थमाल होता है तो ऐसे में प्रक्तिक सोर्च से जाल स्थ बर श्यादा है तो अब पर पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आप चीनी को अपने फूड आइटम से कट करने वाले हैं या फिर इसका कोई विकल्ब जैसे कि मैंने बता है कि अच्छा विकल्ब हो सकता है आप उस तरफ जाएंगे और कहीं ना कहीं यह कहा पर जासकता है कि जो भी आप खा रही हैं अपने पूरे दिन में वो कितना बालंस्ट है आपके शिद्डिक लिए इसका द्यान रखना बहुत ज़ादा ज़रूरी है क्योंकि आज के टाइम में खाने पीने से बिमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ रही है क्या आप' खा रहे हैं कितना खाना है और डॉक्टर से कॉसल्ट जैसे कि मैंने पहले कहा कि openness ज़रूरी है रिदाउक्स से कंसल्ट करें चीनी आपके लिए कितना ज़्यादा जरूरी है और इसका विकल्प आपके लिए कितना ज़्यादा जरूरी है यह जाने हैं भारत अपनाई में आज के लिए इतना ही कल फिर लोटेंगे और ऐसे ही किसी खाद्रिपदार्थ के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि और चीजे भी है जो इस वक्त मार्केट में है और जो आपके स्वास्त को हानी पहुचा रही है धन्यवाद